ढेरों नतीजे आए, पोस्ट मार्केट बैंकिंग भी फोकस में है, फाइनेंशियल्स भी फोकस में है। कैसे लगे आपको कल के कुछ नतीजे?
कौन से वाले जानना चाहते हैं? देखिए इंडसइंड बैंक नंबर्स बढ़िया हैं, लेकिन ऐसे नंबर नहीं है कि जिसको आप ये कहें कि बहुत ही तोड़ फोड़ है, बहुत ही जबरदस्त है और उसके ऊपर स्टॉक भागा हुआ है ऑलरेडी।
हम्म
इस साल मेरे ख्याल से स्टॉक 40-45% का रनअप ऑलरेडी दे चुका है, तो स्टॉक में अच्छे नतीजे हैं काफी हद तक, इसलिए मैं बहुत बुलिश नहीं कि हाँ ऐसे नतीजे नहीं कि जिसकी वजह से गिरे, गिरने जैसे नतीजे नहीं, ये आप कह सकते हैं।
करेक्ट सर,
नंबर्स उस हिसाब से ठीक है इंडसइंड बैंक।
ठीक है,
तो प्राइस एक्शन क्या होगा इसका अंदाजा लगाने की मैं कोशिश नहीं कर रहा हूं।
नंबर्स अच्छे हैं बट हाँ ऑलरेडी भाग चुके हैं।
नहीं तो कोई जबरदस्ती तो है ही ना, नंबर ठीक है लेकिन स्टॉक भागा हो तो अपने कोई ऐसा जबरदस्ती ऐसा तो है नहीं कि कसम नहीं हमको प्रेडिक्ट करना है कि ये स्टॉक ऐसा ऊपर या नीचे होगा।
हम्म करेक्ट सर, करेक्ट,
कोशिश करते उसमें भी गलत हो जाते तो फिर जहां कॉन्फिडेंस नहीं तो वहां क्यों करें, <laughs> बराबर सिंपल सी चीज है।
ठीक है, अंडरस्टूड,
तो इंडसइंड बैंक तीन महीने में पैंतालीस परसेंट बढ़ा हुआ है स्टॉक, तो उस हिसाब से AU small finance, हाँ ये बढ़िया स्टॉक और ये आज अच्छा परफॉर्म कर सकता है, ये अच्छा परफॉर्म कर सकता है।
correct sir. AU small
यहाँ पर नंबर्स बढ़िया है हर एक लिहाज से, तिमाही दर तिमाही आप देखिए परफॉर्मेंस हर एक लिहाज से बढ़िया है। ये तीन से पांच परसेंट की जगह इसकी बनती है। अगर कोई अच्छा सामान्य दिन होता मार्केट के लिए और ज्यादा गैप से नहीं होता तो AU स्मॉल फाइनेंस बढ़िया कमाल कर सकता था और स्टॉक ज्यादा भागा हुआ भी नहीं है, ये एक अच्छा है। Havells कमजोर नतीजे ऑपरेशनल फ्रंट पर बहुत ही खराब है, आ, लेकिन शायद एक आध क्वार्टर के बाद ठीक होना शुरू करें। स्टॉक हल्का सा कमजोर हुआ है और पूरा आ, इस साल Havells की परफॉर्मेंस लगातार कमजोरी है, तो खराब नतीजे कुछ हद तक प्राइस इन है। अगर इन नतीजों के बाद ऊपर खुला तो गिर जाएगा और नीचे खुला तो वापस रिकवर हो जाएगा।
अच्छा,
हाँ, जैसा खुलेगा उसका विपरीत हो जाएगा ये।
ओके अंडरस्टूड,
<laughs> फ्लैट खुला तो फिर भगवान जाने, लेकिन नंबर्स मतलब अच्छे नहीं है।
ठीक, हम्म
नवीन फ्लोरिन, ये नंबर्स मामला ढीला। पहले मुझे लगा कि शायद कुछ वन ऑफ होगा इन नंबर्स में, बहुत ही कमजोर नतीजे नवीन फ्लोरिन के और आज का एक्सीडेंट यही हो सकता है अगर कोई सबसे खराब प्रदर्शन करने का।
हम्म बिल्कुल सर, हाँ।
लेकिन फिर भी आजकल क्या है रिजल्ट्स के मामले में स्टॉक वियर्ड, मतलब कुछ भी किसी भी तरह का रिएक्शन देते हैं तो ट्रेंड देख लीजिए, अगर खराब होना है तो काफी खराब हो सकता है। अच्छा होने के लिए इसमें कोई जगह है नहीं। रेवेन्यू मिस आया है, मार्जिन्स कम है, मुनाफा वगैरह हर एक फ्रंट पर नवीन फ्लोरिन काफी कमजोर है। ये रिजल्ट persistent बहुत बढ़िया नंबर्स है, तिमाही दर तिमाही शानदार परफॉर्मेंस है हर एक लिहाज से। स्टॉक मजबूत भी है, भागा हुआ भी है, लेकिन थोड़ा और बढ़ सकता है, कोई दिक्कत नहीं। persistent अच्छे नंबर्स है।
चलिए तो ठीक है,
कैश के मैंने देखे नहीं कोई खास ऐसे दमदार बहुत तोड़फोड़ या बहुत खराब हो ऐसे कोई नंबर्स मुझे मिले नहीं, ये है बस।
उतने वो बहुत कम नहीं, ठीक है। चलिए तो ये है आपके लिए सारे के सारे आज के नतीजे और कुछ और नतीजे आइए इन पर हमारी टीम से।
एक नंबर और है इंटरेस्टिंग जो देख मेट्रो ब्रांड्स के हैं, ऐसे देखने में नंबर्स आपको बहुत बड़े दिखेंगे, लेकिन तिमाही दर तिमाही यहाँ पर थोड़ी सी ग्रोथ में कमी आई है।
हाँ हम्म मेट्रो ब्रांड्स एक्विजिशन जो किया ना, हम्म कमी आई है,
ये ये देखना है कि आज और स्टॉक भागा हुआ है, तो ये देखना इंटरेस्टिंग होगा कि मार्केट उस पर रिएक्शन देता है या नहीं।
हम्म मैनेजमेंट भी होगा हमारे साथ, मैनेजमेंट है हमारे साथ, बात करेंगे, हम्म बात करेंगे।
मैनेज अच्छा मैनेजमेंट है आज तो चलो ये पूछेंगे उनसे, ठीक बात।
चलिए तो काफी कुछ एक्शन है आज बाजार।